तो फाइनली आ चुके हैं मास महाराजा Ajay Devgn के एक और एपिसोड में वापस। देखो अब तक की बात करें अजय की as a domestic highest grossing film कौन सी है? तानाजी 2020 को आई थी। एज अ डोमेस्टिक की बात करें, जो कि आप वर्ल्ड वाइड देखोगे तो फिलहाल अभी सिंघम अगेन ओवरटेक है वो कर चुकी है। अगर मैं ये कहूँ, देखो तानाजी सभी को पसंद आई थी, इवन उसका म्यूजिक बीजीएम आधा कलेक्शन तो भाई बीजीएम ने निकाल दिया था। इवन मुंबई की बात करें किस तरह बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन किया, अभी भी आप देखोगे एज अ मुंबई 144 सीआर से ज़्यादा कुछ कलेक्शन किया था और आज के टाइम भी ये थर्ड हाईएस्ट है एज अ बॉलीवुड की बात करें। नंबर वन पे स्त्री टू है, सेकंड गदर टू है एंड थर्ड मेरे भाई तानाजी है एज अ मुंबई। आगे शायद फोर्थ जवान है, फिफ्थ एनिमल है एंड सिक्स्थ पठान है। एंड भाई बड़ी बड़ी फिल्मों को मेरे भाई ओवरटेक किया है, जो कि तानाजी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसने 300 करोड़ से ज़्यादा एज अ मतलब उससे ज़्यादा लाइफ टाइम कमाई नहीं की थी एंड फिर भी एज अ मुंबई सर्किट आप देखोगे तो थर्ड हाईएस्ट कलेक्शन है, जिन्होंने 140 सीआर के आसपास एज अ मुंबई से कलेक्शन किया है। भाई सभी ने 500 सीआर बिजनेस किया है एज अ नेट की बात करें, चाहे वो स्त्री टू हो, चाहे वो गदर टू हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो पठान हो, चाहे वो जवान हो, बट मात्र एक तानाजी है भाई जिसने 300 करोड़ अंडर फिनिश किया एज अ लाइफ टाइम, पर फिर भी वो Mumbai circuit as a third highest collection करने वाली फिल्म है। इससे ये पता चलता है कि भाई मुंबई अजय का अलग फैन बेस है। चलो अब सब बोलेंगे कि तानाजी फिल्म है, चलो Shivaji Maharaj as a character, तो ये रीज़न हो सकता है। भाई Singham again 100 CR plus again यहाँ पे कलेक्शन वो कर दिया मुंबई से। इवन दृश्यम टू काफ़ी क्लोज थी एज अ 100 सीआर के आसपास। भाई इनका महाराष्ट्र के अंदर अलग ही फैन बेस है। एंड ऐसे थोड़ी कहा जाता है भाई मुंबई का राजा Ajay Devgn, भाई सम रीजन में ही है। एंड क्रिकेट में रोहित शर्मा को। चलो फिलहाल करो सब कुछ साइड में, मूव करते हैं अपने प्रोजेक्ट की ओर, जो सेकंड टाइम कोलैबोरेट कर रहे हैं यहाँ पे Ajay Devgn एंड Om Raut जी। सबसे पहले ये एक Unsung Warriors फिल्म है वो रहने वाली है एंड सेकंड ये एक हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म होगी एंड बायोपिक रहने वाली है बाजी प्रभु देशपांडे। अब सबको शायद ना पता हो कि भाई ये इंसान कौन है। सबसे पहले ये एक मराठा आर्मी मैन थे। पवन हिंद जो वार हुआ था जिसमें शिवाजी महाराज जी को भाई इन्होंने रक्षा की थी और उनकी रक्षा के दौरान भाई इन्होंने अपने प्राण की आहुति दी थी। ये वो इंसान है 1860 के बीच में एंड उन्हीं के बायोपिक ये फिल्म है वो बनने जा रही है। देखो फिलहाल अब मेकर्स डबल माइंडेड है, मे बी ये फिल्म ना भी बन सकती है। अब उनके पास let's see देखते हैं, ये एक उनके पास ये ऑप्शन है एंड इसकी फिलहाल वो अभी प्लानिंग है वो कर रही हैं एंड मे बी ये ना भी बने। अभी क्या करते हैं Om Raut जी Ajay Devgn आने वाले टाइम में, अभी देखना दिलचस्प है वो रहने वाला है। बट ना बनने का रीज़न क्या है?
2022 को आई Pawan Hind film as a Marathi and वो इन्हीं की बायोपिक पे बनी थी। अब Om Raut जी को भी पता है, इवन Ajay Devgn को भी पता है कि महाराष्ट्र के अंदर ये फिल्म क्या बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन वो निकाल सकती है। बट उनके बायोपिक पर एक अभी रिसेंटली फिल्म बनी थी, तो उसके बाद भी क्या ये फिल्म अच्छा सा बॉक्स ऑफिस में कलेक्शन वो निकाल के जाएगी या फिर नहीं, बस यही डाउट है। बट अभी फिलहाल देखा जाए ये जो स्क्रिप्ट है मेकर्स ने भाई ना ही लॉक की है और ना ही भाई ये अभी फिलहाल आगे इसके बारे में सोच रहे हैं। पर सब कुछ सही रहा तो मे बी बन भी सकती है एंड मे बी ना भी बन सकती है। अगर वो बनाते हैं तो आगे क्या हो सकता है। सबसे पहले इसमें तीन मेन करैक्टर वो रहने वाले हैं। एक गाइस सीदी जौहर, नेक्स्ट है आदिल शाह एंड मेन शिवाजी महाराज वो भी है इसमें, एंड साथ में uh, बाजी प्रभु देशपांडे जी की बात करें, ये मेन चार इसमें करेक्टर वो रहने वाले हैं। सबसे पहले बात करें शिवाजी महाराज, जो कि उनका इतना ज़्यादा रोल तो नहीं होगा इसमें, मेन तो बायोपिक बन रही है बाजी प्रभु देशपांडे के बारे में। तो uh, शिवाजी महाराज अगर ये फिल्म बनाते हैं Om Raut जी, तो सुनने में आ रहा है कि शरद केलकर अगेन वापिस आ सकते हैं एंड शायद वही इसमें as a Shivaji Maharaj as a character role play वो कर सकते हैं। जो कि Ajay Devgn की बात करें, वो Baji Prabhu Deshpande as a character उनका रोल प्ले है वो करने वाले as a Maratha army, as a Maratha man. And Ajay जब भी एज अ मराठा करैक्टर में आए हैं तो मुंबई इवन महाराष्ट्र की बात करें भाई इनको बाप लेवल का रिस्पॉन्स मिलता है। तानाजी अभी मैंने आप सबको कलेक्शन बताया भी है, काहे पड़े हो चक्कर में भाई, कोई नहीं है टक्कर में, ये हाल है एज अ मुंबई की बात करें। Let's see, देखते हैं बनेगी तो ठीक है, नहीं बनेगी तब भी ठीक है। एंड सीदी जौहर और आदिल शाह की बात करें, जो कि सीदी जौहर ये वो इंसान है जिन्होंने समीर अपने पद के दौरान इवन उनको आ, मेरे को अभी क्लियर याद नहीं है, मैंने ये शायद फिल्म देखी थी पवन हिंद की बात करें, उन्होंने ऐसा कुछ दिखाया था कि अगर वो शिवाजी को नहीं मारेंगे तब भी उनको मार दिया जाएगा। इवन फिर आदिल शाह की बात करें, उन्होंने अटैक किया शिवाजी महाराज एंड आगे फिर इनकी बात करें बाजी प्रभु देशपांडे, ये बीच रास्ते में उनको रोक देते हैं एंड इनके बीच में हमें युद्ध वो देखने को मिलता है, जो कि प्रभु देशपांडे सब कई सारे इनके सैनिक हैं वो मारे जाते हैं। इवन भाई की बात करें वो भी मारे जाते हैं, इवन ये भी घायल हो जाते हैं उस टाइम पे, मेरे को अभी क्लियर याद तो नहीं है ज़्यादा कुछ, तो ऐसा कुछ ये फिल्म अब बनने जा रही है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसमें रोल रहने वाला, जैसे कि हमने तानाजी के अंदर देखा Ajay Devgn, इवन उनका इमोशनल शुरू से जो हमें दिखाई है वो देता है, तो ये वाला भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो रहने वाला project, no doubt. Even BGM music Tanaji की बात करें तो हम ये भी उम्मीद करेंगे यहाँ पे हमें कुछ ऐसा वो देखने को मिलेगा। बट मेन इंपॉर्टेंट देखो बाजी प्रभु देशपांडे एज आ अजय का इसमें रोल है वो रहने वाला है, which means कि वो इनका करेक्टर रोल, रोल प्ले है वो करने वाले हैं। बट जो as a Siddi Johar and Adil Shah की बात करें, जो कि ये मेन करेक्टर इसमें रहने वाले हैं, अभी सुनने में आ रहा है कि मेकर्स अप्रोच कर रहे हैं ऋतिक रोशन को and Hrithik Roshan antagonist role play है वो करेंगे।
क्या ऋतिक इस चीज़ को एग्री करेंगे या फिर नहीं? देखो अब तक की बात करें एंटेगनिस्ट, भाई बंदे ने एक भी फिल्म एग्री वो नहीं की है। भाई बंदे ने राजा मौली को रिजेक्ट की है। इवन नीतीश तिवारी जी की हम रामायण की बात करें एज अ शायद रावण, भाई उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी। तो आप ये उम्मीद मत रखो कि ऋतिक भाई इस प्रोजेक्ट के लिए एग्री है वो कर सकते हैं। फिलहाल अजय चाहते हैं कि वो आए, बट मुझे नहीं लगता कि भाई ऋतिक इस प्रोजेक्ट के लिए भाई एग्री है वो करेंगे। करते हैं तो यार अजय और ऋतिक को एक साथ देखना शायद ये फर्स्ट टाइम होगा, बट I think so वो इस प्रोजेक्ट को एग्री है वो नहीं करेंगे। तो फिलहाल अभी बात शुरुआती चरण में है एंड सब कुछ सही रहा तो अच्छा प्रोजेक्ट बनेगा, नो डाउट। बट मेकर्स को बस यही डाउट है कि फिल्म अभी 22 में आई थी इनके बायोपिक पर, बट अगेन ये बनाना क्या ये चलेगी नहीं चलेगी, बस इस पर थोड़ा डाउट है। I think so Ajay है भाई, इनका अलग फैन बेस है एंड अजय एक बड़ा नाम है एंड अजय एक वॉरियर बनाएंगे तो डेफिनेटली ये पिक्चर भाई बॉक्स ऑफिस में फाड़ेगी, चाहे और कोई बनाए। कहते हैं ना कि नकल करने के लिए भी अक्ल चाहिए। अजय एज अ बॉलीवुड की बात करें, कई सारी रीमेक फिल्में बनाते हैं तब भी इन्हें बॉक्स ऑफिस में सक्सेस मिलती है। चाहे बोला देख लो, आज के टाइम कोई रीमेक बना रहा है 15 20 25 करोड़ भी कर ले तब भी बड़ी बात है। एंड बोला 90 करोड़ के आसपास। इवन दृश्यम फ्रेंचाइजी देख लो, एंड अब तक की बात करें उन्होंने कई सारी रीमेक फिल्में की हैं, आज के टाइम उनकी फ्रेंचाइजी फिल्में चल रही हैं। तो ये काम सिर्फ अजय ही कर सकते हैं। तो I think so ये Om Raut अजय इस प्रोजेक्ट के बारे में सोच सकते हैं एंड बना भी सकते हैं अगर वो प्लानिंग कर रहे हैं। एंड यही था आज का एपिसोड। तो I hope सभी को भाई अच्छे समझ में आ गया होगा। बाकी डे वाइज एडवांस बुकिंग और day wise collection of reports हो, सब कुछ अपडेट्स आपको इसी तरह पर मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।